नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। प्रधानमंत्री narendra modi ने रविवार को इंडिया टीवी के संपादक और मशहूर पत्रकार rajatsharma को इंटरव्यू दिया। बड़ा कार्यक्रम था, एक इवेंट की तरह था। इस तरह का इंटरव्यू जो है और किसी ने किया नहीं और वो बहुत लोकप्रिय भी हुआ। सोशल मीडिया से लेकर और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर जो है खूब चला। बहुत से लोग अभी भी देख रहे हैं, लाखों, और मुझे लगता है व्यूअरशिप जो है करोड़ों में पहुंचेगी। लेकिन उसकी बात अलग। उस इंटरव्यू में सिर्फ एक बात को आज मैं उठाना चाहता हूं। उन्होंने चुनाव आयोग पर जो हमला हो रहा है उसके बारे में जवाब दिया। उन्होंने 1991 का जिक्र किया जब टी एन शेषन मुख्य चुनाव आयुक्त थे। तब राजीव गांधी की 21 मई 1991 को हत्या हो गई थी श्री पेरम्बदूर में, और उसके बाद के चुनाव जो है लगभग 3 हफ्ते के लिए स्थगित कर दिए गए। तब नियम कहाँ था, क्या नियम था, उस समय किसी ने ऐतराज़ क्यों नहीं उठाया? उस समय कांग्रेस पार्टी ने नियम का और चुनाव आयोग की शक्ति के दुरुपयोग का मुद्दा क्यों नहीं उठाया? आपको उसके बारे में थोड़ा और डिटेल बताता हूँ, और ये डिटेल मुझे मिला है पूर्व राष्ट्रपति आर वेंकट रमन की किताब है माई प्रेसिडेंशियल ईयर्स, कि क्या हुआ उस दिन। उन्होंने कहा कि 21 मई को जब उन्हें दस बज के पैंतालीस मिनट पर यह खबर मिली, उसके बाद उन्होंने एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई। प्रधानमंत्री थे चंद्रशेखर, वो उस शहर से बाहर थे, दिल्ली से बाहर थे, उनको संदेश भेजा गया तुरंत लौटने के लिए। वो रात में दो बजकर बीस मिनट पर लौटे, दिल्ली एयरपोर्ट से सीधे राष्ट्रपति भवन गए। उसके अलावा किसको किसको बुलाया राष्ट्रपति ने? राष्ट्रपति ने बुलाया कैबिनेट सेक्रेटरी को, जो उस समय नरेश चंद्रा थे, होम सेक्रेटरी को बुलाया, थल सेना अध्यक्ष को बुलाया और वायुसेना के अध्यक्ष को बुलाया। उन्होंने कहा कि मेरे दिमाग में जो तस्वीर आ रही है, और उससे पहले एक और घटना हो चुकी थी, राष्ट्रपति लगभग रात के एक बज के दस मिनट के आसपास soniagandhi से मिलने कॉन्डोलेंस के लिए 10 जनपथ जाना चाहते थे। वो और उनकी पत्नी जा रहे थे। 10 जनपथ के बाहर भीड़ जो है उनकी गाड़ी पर एक तरह से लेट सी गई और उनको अंदर घुसने नहीं दिया। आखिर सुरक्षा कारणों से उनको वापस आना पड़ा। तो उन्होंने कहा कि मुझे 1984 का दृश्य याद आ रहा, इंदिरा गांधी की हत्या के बाद बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी। कोई ऐसी सिचुएशन ना आए, कोई ऐसी स्थिति ना आए, इसके लिए सुरक्षा के पर्याप्त बंदोबस्त होने चाहिए। अब अगली बात जो कह रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनिए। चुनाव का अगला चरण था 23 मई को। 21 मई की ये घटना है, 23 मई को चुनाव था।
होम सेक्रेटरी, कैबिनेट सेक्रेटरी, थल सेना अध्यक्ष और एयरफोर्स के चीफ ने राष्ट्रपति को आश्वस्त दिया कि सुरक्षा बलों की और सेना की इतने बड़े पैमाने पर तैनाती की जा रही है कि 23 तारीख को जो संवेदनशील इलाके हो सकते हैं, जहां 23 तारीख को मतदान होना है, वहां कुछ भी गड़बड़ न होने पाए। यानी ये चारों लोग तैयार थे कि 23 तारीख को मतदान हो, जो नियत तारीख थी। और ये कहा कि जो है इसके लिए पूरे देश में रेड अलर्ट जारी किया जा रहा है, उसके अलावा इन क्षेत्रों में खास सुरक्षा का बंदोबस्त किया जा रहा है। इसके बाद सवाल ये हुआ कि इस पर जो है मुख्य चुनाव आयुक्त टीएन शेषन से भी डिस्कशन होना चाहिए। टीएन शेषन आए, वो पहले से तैयारी करके आए थे। उन्होंने चुनाव स्थगित करने का प्रस्ताव दिया और केवल स्थगित करने का प्रस्ताव नहीं दिया, उनके पास तारीख भी थी। उन्होंने कहा 23 मई का चुनाव वो टालकर 12 जून को कर दिया जाए और जो 26 मई को अगला चरण था और आखिरी चरण था, 26 मई का चुनाव 15 जून को कर दिया जाए तो सिक्योरिटी फोर्सेस के ट्रांसपोर्टेशन में आसानी होगी। अब आप देखिए, cabinet secretary, home secretary, army chief और एयरफोर्स के चीफ कह रहे हैं कि इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, पैरामिलिट्री फोर्सेस के मूवमेंट में कोई समस्या नहीं होगी, सुरक्षा प्रदान करने में कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन टीएन शेषन बिना किसी ऐसे असेसमेंट के वो कह रहे हैं कि चुनाव स्थगित कर देना चाहिए। अब वो किसके इशारे पर कर रहे थे, इसका आप सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस स्थगन को लेकर एक अफवाह फैलाई जाती है। आजकल जो डिस्कशन हो रहा है, कल से जो शुरू हुआ है, उसमें कि सभी दल उससे सहमत थे। ये बिल्कुल गलत है। खास तौर से विपक्षी दल, यहाँ तक कि कांग्रेस भी सहमत नहीं थी। कांग्रेस में भी एक धड़ा था जिसको लग रहा था कि ज़्यादा लंबा पोस्टपोन कर दिया चुनाव तो जो सहानुभूति राजीव गांधी की हत्या से मिलने वाली है वो कहीं मध्यम न पड़ जाए, इसलिए वो चाहता था कि इतना लंबा ना हो। बीजेपी के बारे में कहा जाता है कि बीजेपी सहमत थी इस जो है पोस्टपोनमेंट से। लाल कृष्ण आडवाणी ने राष्ट्रपति से मिलकर कहा कि बहुत लंबा स्थगन हुआ है, इतना लंबा जो है स्थगित नहीं करना चाहिए था। और सभी दलों को, कांग्रेस के अलावा सभी विपक्षी दलों को चिंता थी संसाधनों की कि इतना लंबा चुनाव होगा तो उनके लिए संसाधन की मुश्किल होगी। लेकिन जिन लोगों का मैंने जिक्र किया, प्रधानमंत्री चंद्रशेखर सहित बाकी सब लोग, cabinet secretary, home secretary, army chief और उसके अलावा एयरफोर्स चीफ, इन सब की राय थी कि अगर इतना लंबा पोस्टपोन करेंगे तो पश्चिम भारत में तब तक मानसून आ जाएगा, तो चुनाव कराना और मुश्किल हो जाएगा, इसलिए चुनाव को इतना लंबा नहीं टालना चाहिए। तो सवाल यह है कि टीएन शेषन किसके इशारे पर काम कर रहे थे, तो आप जरा समझिए टीएन शेषन का अतीत भी।
टीएन शेषन राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे तो उनके कैबिनेट सेक्रेटरी थे, उनके चहीते अधिकारी थे। और रिटायरमेंट के बाद जब राजीव गांधी की सरकार गिर गई और रिटायरमेंट हो गया टीएन शेषन का, चंद्रशेखर की सरकार उनको योजना आयोग का उपाध्यक्ष बनाना चाहती थी। उन्होंने कुछ लोगों से पूछा, राजीव गांधी से कंसल्ट किया कि मुझे बनना चाहिए, तो राजीव गांधी ने उन्हें रोक दिया। उनके कुछ दोस्तों ने कहा कि आपको जो मिल रहा है उसे ले लेना चाहिए, लेकिन राजीव गांधी ने रोक दिया। और राजीव गांधी की का जिक्र नहीं इस बात का जो अब कहने जा रहा हूँ उस किताब में जिक्र नहीं है। राजीव गांधी की सिफारिश पर टीएन शेषन को मुख्य चुनाव आयुक्त बना दिया गया और चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त बनते ही उन्होंने कांग्रेस के लिए काम करना शुरू कर दिया। पहला इलेक्शन नोटिफिकेशन जो आया, ये राजीव गांधी की हत्या से पहले की बात कर रहा हूँ, उसमें सभी राज्यों में चुनाव की अधिसूचना जारी करने के लिए सरकार की ओर से कहा गया था। उसमें खास तौर से असम को छोड़कर पंजाब और जम्मू कश्मीर में भी चुनाव की बात थी। ऐसा बताते हैं कि टीएन शेषन राजीव गांधी से मिलने गए कि चंद्रशेखर पंजाब और जम्मू कश्मीर में चुनाव करा रहे हैं, अगर वो चुनाव कराने में सफल हो गए, पिछले कई चुनावों से इन दोनों राज्यों में चुनाव नहीं हो रहे थे, लंबे समय से राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था, दोनों जगह पर आतंकवाद की समस्या से देश जूझ रहा था, तो उन्होंने कहा कि अगर चंद्रशेखर सफल हो गए तो उनका राजनीतिक कद बढ़ जाएगा, तो ये इन दो राज्यों में चुनाव नहीं होना चाहिए। राजीव गांधी उसके बाद राष्ट्रपति से मिलने गए और कहा कि इन दो राज्यों को, जिन राज्यों में चुनाव होना है उनकी सूची से बाहर कर दिया जाए असम के साथ। राष्ट्रपति ने कैबिनेट सेक्रेटरी को चिट्ठी लिखी। कैबिनेट सेक्रेटरी जो है फाइल लेकर राष्ट्रपति के पास पहुंचे। राष्ट्रपति ने उनसे कहा कि अगर ये चेंज नहीं हुआ तो मैंने अभी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के बारे में अंतिम फैसला नहीं किया है। इसका मतलब सीधी धमकी थी, इस पर मैं वैसे एक वीडियो बना चुका हूं। उन्होंने सीधी धमकी दी प्रधानमंत्री चंद्रशेखर को कि अगर ये नहीं हुआ तो आपको प्रधानमंत्री पद से हटा भी सकते हैं। केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, ये प्रेरोगेटिव है, डिस्क्रिप्शन है राष्ट्रपति का, वो बदल भी सकते थे। कैबिनेट सेक्रेटरी ये संदेश लेकर प्रधानमंत्री के पास गए। प्रधानमंत्री का जन्मदिन था, वो अपने जो है भुवनेश्वरी के आश्रम में थे, वहाँ उनको खबर मिली, वहाँ से वो आए और उन्होंने कैबिनेट सेक्रेटरी से कहा कि जाकर महामहिम राष्ट्रपति से कह दीजिए कि भारतीय संविधान में ऐसे राष्ट्रपति से जो संविधान के रास्ते पर चलने को तैयार ना हो, उनसे डील करने के लिए बहुत सारे प्रावधान हैं। और आज शाम तक उन्होंने समय दिया चार बजे या पाँच बजे का कि अगर इस फाइल पर दस्तखत होकर राष्ट्रपति के नहीं आए तो उसके बाद जो होगा उसके लिए वो जिम्मेदार होंगे। तीन साढ़े तीन बजे वो फाइल राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के साथ लौट आई और अधिसूचना जारी हो गई।
लेकिन टीएन शेषन तो ऐसा चाहते नहीं थे, क्योंकि ये कांग्रेस के और राजीव गांधी के हित में नहीं था। तो जैसे ही राजीव गांधी की हत्या की खबर आई, उन्होंने चुनाव पोस्टपोन कराए और चुनाव पोस्टपोन कराया तो उस लिस्ट में से फिर एक बार चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद चुनाव का पूरा कार्यक्रम जो है वो मुख्य चुनाव आयुक्त के अधिकार क्षेत्र में आ जाता है। उस समय तक केवल मुख्य चुनाव आयुक्त हुआ करता था, सिंगल मेंबर कमीशन हुआ करता था, मल्टी मेंबर नहीं हुआ था। क्यों मल्टी मेंबर कैसे बना, क्यों बना, ये भी बता देता हूं आज। ये फैसला उन्होंने लिया और उसमें से जो है पंजाब और जम्मू कश्मीर को निकाल दिया। सरकार कुछ नहीं कर सकती थी, प्राइम मिनिस्टर कुछ नहीं कर सकते थे। इन दो राज्यों को जहां चुनाव होने थे वहां की सूची से, उन राज्यों की सूची से निकाल दिया गया। चुनाव लगभग तीन हफ्ते पोस्टपोन कर दिए गए। अब चुनाव आयोग का नियम यह है कि अगर किसी चुनाव क्षेत्र में प्रत्याशी का निधन हो जाए तो उस चुनाव क्षेत्र का चुनाव स्थगित कर दिया जाता है। अब राजीव गांधी जिस चुनाव क्षेत्र से लड़ रहे थे वहां मतदान हो चुका था, तो इसलिए वहां चुनाव स्थगित कराने का उस चुनाव क्षेत्र में भी कोई प्रश्न नहीं था, कोई नियम नहीं था। और दूसरा एक फॉल्स नैरेटिव चलाया जाता है, ये कहा जाता है कि राजीव गांधी का स्टेचर बहुत बड़ा था, पूर्व प्रधानमंत्री थे, ये बात सही है, लेकिन और वो विपक्ष के नेता थे, उस समय लोकसभा में प्रतिपक्ष के नेता थे। पहली बात यह है कि लोकसभा भंग होते ही लोकसभा के सारे 543 सदस्य पूर्व सांसद हो जाते हैं और उसमें राजीव गांधी भी शामिल थे, वो पूर्व सांसद हो चुके थे, तो वो विपक्ष के नेता तो छोड़िए, सांसद भी नहीं थे। इस बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया राजीव गांधी की हत्या के बाद की परिस्थितियों में कांग्रेस पार्टी को, जिसमें मदद मिल सके। ये काम टीएन शेषन ने किया। और टीएन शेषन का जो हम सब लोग जानते हैं कि बड़ा योगदान है चुनावों को जो है वो पारदर्शी बनाने में, चुनाव निष्पक्ष चुनाव कराने में, बैलेट पेपर से चुनाव होते थे, जिस तरह से बैलेट लूटे जाते थे, जो हिंसा होती थी, उस सबको रोकने में उनका बहुत बड़ा योगदान है, उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन टीएन शेषन अपनी ताकत से इतना ऑब्सेस्ड हो गए कि उनको लगने लगा कि वो सरकार से बड़े हो गए, और ये बात कोई सरकार बर्दाश्त नहीं करती। पीवी नरसिम्हा राव उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रधानमंत्री बन गए और जब उन्होंने देखा कि टीएन शेषन काबू में नहीं आ रहे हैं तो उन्होंने संविधान में बदलाव किया और इलेक्शन कमीशन को मल्टी मेंबर कमीशन बना दिया, दो और इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त कर दिए गए।
अब दो सरकार ने नियुक्त किए और ये तय कर दिया कि बहुमत से फैसला होगा आयोग में। तो टीएन शेषन यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो वीटो का अधिकार था वो भी छीन लिया। शेषन बहुत फड़फड़ाए, सुप्रीम कोर्ट भी गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी इसे मानने से मना कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि वो फर्स्ट एमंग इक्वल हैं, बस इतना ही है, उसके अलावा उनको कोई विशेषाधिकार नहीं है। और ये वही शेषन है जो कुछ साल बाद रिटायर होने के बाद कांग्रेस पार्टी में शामिल होते हैं और गांधीनगर से लालकृष्ण आडवाणी के खिलाफ चुनाव लड़ते हैं। तो ये कांग्रेस के नियुक्त किए हुए निष्पक्ष चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त थे। एम एस गिल का किस्सा पहले बता चुका हूं, दोहरा देता हूं। एम एस गिल को उसी समय बनाया गया था इलेक्शन कमिश्नर, जो बाद में चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने। चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहते हुए उन्होंने क्या कांग्रेस की सेवा की होगी, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि रिटायरमेंट के बाद उनको राज्यसभा में भेजा कांग्रेस ने और केंद्र में मंत्री बनाया। वो एकमात्र अपवाद हैं जब कोई इलेक्शन कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमिश्नर रिटायर होने के बाद केंद्र में मंत्री बना हो, कोई मंत्री पद लिया हो, और वो कांग्रेस पार्टी चुनाव आयोग की निष्पक्षता की बात कर रही है। तो इससे आप अंदाजा लगाइए कि क्या-क्या होता रहा है। अब जो स्थिति है उसमें मल्टी मेंबर तो है ही इलेक्शन कमीशन। पहली बार ऐसा हो रहा है narendra modi के शासन में जब इलेक्शन कमिश्नर्स की नियुक्ति में विपक्ष के नेता की भी भूमिका होगी। तो कहा जा रहा है बेईमानी हो रही है, ये तो सरकार कठपुतली बनाना चाहती है चुनाव आयोग को। जब केवल प्रधानमंत्री नियुक्त करते थे, जब सिंगल मेंबर कमीशन था, तब कठपुतली नहीं बना रही थी सरकार, तब सरकार जो है निष्पक्ष और बड़ी पारदर्शी थी। तब प्रधानमंत्री जो फैसला लेते थे वो बड़ा निष्पक्ष होता था, वो भेदभाव से ऊपर उठकर फैसला लेते थे। और उसी कांग्रेस पार्टी की सरकार ने नवीन चावला को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया, जिनको शाह कमीशन में इंडिक्ट किया गया, ये किसी भी बड़ी जिम्मेदारी के लायक नहीं है। उस व्यक्ति को कांग्रेस पार्टी ने मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया, तो वो निष्पक्ष फैसला था। पहली बार ऐसा हो रहा है। अब एक झूठ और चलाया जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इलेक्शन कमिश्नर्स की नियुक्ति में उसका जो चयन करेगी उस कमेटी में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। ये सफेद झूठ है। जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी तब सुप्रीम कोर्ट ने एक टेम्परेरी व्यवस्था की थी कि जब तक सरकार संसद से कानून बनाकर चयन प्रक्रिया का जो तरीका है वो तय नहीं करती है तब तक ये कमेटी काम करेगी। तो एक अस्थायी कमेटी थी जिसमें प्रधानमंत्री, प्रतिपक्ष के नेता और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे।
उसके बाद सरकार ने, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये हमारे संविधान में, जब 1950 में संविधान बना तभी ये अपेक्षा की गई थी सरकार से कि सरकार चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए एक प्रक्रिया तय करेगी। तो आप अंदाज़ा लगाइए 1950 और 2023, तब तक कोई किसी को चिंता नहीं थी कि ये संविधान में लिखा हुआ है। तब तक किसी को इस बात की चिंता नहीं थी कि चुनाव आयुक्तों का चयन कैसे होता है। लेकिन मोदी के आते ही चिंता हो गई कि मोदी चुनाव आयोग को कठपुतली बना देंगे। उससे पहले के लोग निष्पक्ष हुआ करते थे। तो ये देखिए, ये जो नैरेटिव सब चलता है, ये जनता पर इसका असर पड़ता नहीं है। और जब अतीत आप देखते हैं कांग्रेस पार्टी का और उससे पहले की सरकारों का, तब और जो है आपका मन खिन्न होगा कि क्या-क्या होता रहा है और आज क्या हो रहा है। पहली बार आज़ादी के बाद से, 1950 में संविधान बनने के बाद से पहली बार हो रहा है कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में प्रतिपक्ष के नेता की भी भूमिका है। तो जो बात प्रधानमंत्री ने कही वो बिल्कुल सही बात कही, उन्होंने सही मुद्दा उठाया कि भाई अपने गिरेबा में भी झांक कर देख लीजिए कि आप करते क्या रहे हैं। जिसका आरोप लगा रहे हैं उससे बड़े-बड़े काम आप कर चुके हैं और आप अपनी तरफ देखते नहीं, दूसरे पर उंगली उठाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये चुनाव आयोग को क्यों इस तरह से चुनाव आयोग पर हमला हो रहा है? पूरी चुनाव प्रक्रिया को संदिग्ध बनाने के लिए, narendra modi को जो जनादेश मिलेगा उसको संदेह के घेरे में डालने के लिए ये उसकी तैयारी चल रही है। ये चुनाव नतीजे आने के बाद की तैयारी चल रही है, तो उससे सावधान रहिए। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।